कालू कौवे को रात को नींद नहीं आ रही थी, इसी कारण वह बाहर बैठकर कुछ सोच रहा था।
मैंने जो उपाय सोचा है, अगर वो हो जाए तो मैं तो कुछ दिनों में ही बहुत ज़्यादा अमीर हो जाऊंगा। इस जंगल के तमाम पक्षियों को बेवकूफ़ बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। सभी को बेवकूफ़ बनाकर मैं बहुत पैसे कमाऊंगा और मैं सबसे ज़्यादा अमीर बनूंगा। हमारे जंगल का जो पानी का कुआं है, बस मुझे उसका पानी किसी तरह बंद करना होगा। फिर देखना सभी पक्षी मुझे खुद अमीर बनाएंगे।
फिर क्या था, कालू कौवा रात के समय उस कुएं के पास पहुंचता है।
इस बड़े से पत्थर से मैं इस कुएं का मुंह ही बंद कर दूंगा, फिर इस कुएं में पानी बिल्कुल नहीं आएगा और ये पूरा कुआं सूख जाएगा।
फिर क्या था, कालू कौवा वे बड़ा सा पत्थर उस कुएं के अंदर डाल देता है। उस बड़े पत्थर की वजह से कुएं का मुंह बंद हो जाता है और कुएं में पानी आना भी बंद हो जाता है।
अब सुबह तक इस कुएं का सारा का सारा पानी सूख जाएगा और फिर मैं जो भी पक्षियों से कहूँगा पक्षी वो ही करेंगे, क्योंकि उन्हें तो हर हाल में पानी चाहिए।
सुबह हो जाती है, हर तरफ रोशनी फैल चुकी थी। सभी पक्षी कुएं के पास पहुंच चुके थे क्योंकि उन्हें पानी चाहिए था, परंतु कुआं तो बिल्कुल सूखा पड़ा था। कुएं के अंदर एक बूंद पानी भी नहीं था। सभी पक्षी ये देखकर बहुत ज्यादा परेशान हो गए।
अरे ये रातों रात कुएं का सारा पानी कहाँ चला गया?
हाँ, ये कुआं तो बिल्कुल सूख चुका है। अगर हमें आज पानी नहीं मिला तो तो घर के काम कैसे होंगे? हम नहाएंगे कैसे?
परंतु मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि रातों रात ये कुआं पानी से सूख कैसे गया। कल रात तो ये मुंह तक भरा हुआ था। ये ये जरूर कोई शरारत है।
अरे नहीं नहीं पक्षियों, ऐसी बात नहीं है। हमें इस कुएं के अंदर जाके देखना होगा, क्या पता कुछ मसला हो गया हो।
अरे मसला? कैसा मसला? कुएं में एक बूंद पानी भी नहीं है।
हो सकता है कोई चीज कुएं में फंस गई हो जिसके कारण पानी ऊपर नहीं आ पा रहा हो। हमें बस जाकर वह चीज हटानी होगी।
कालू कौवा जो अपनी योजना के मुताबिक उस कुएं के अंदर ही छुपा हुआ था।
अरे नहीं नहीं नहीं, ये मीनू चिड़िया कुएं के अंदर आकर तो मेरा सारा प्लान खराब कर देगी। मुझे जल्दी से इन पक्षियों को बहकाना होगा।
तभी कालू कौवा जोर जोर से बोलने लगता है।
अरे पक्षियों, अगर तुम्हें पानी चाहिए तो मेरी बात सुनो।
अरे बाप रे, ये आवाज़ कहाँ से आ रही है? अरे हाँ हाँ, मैंने भी सुनी है। क्या तुम्हें ये आवाज़ आई?
अरे भाई, ये आवाज़ तो इस कुएं में से आ रही है। पक्षियों, अगर तुम्हें पानी चाहिए तो तुम्हें अब मुझे एक एक सिक्का देना होगा, तभी मैं तुम सबके लिए अपना पानी छोड़ूंगा, वरना मैं पानी कभी नहीं छोड़ूंगा। अगर चाहिए कि मैं तुम्हें पानी दूं तो जल्दी से एक एक सिक्का मुझ में डाल दो। अरे पक्षियों, आप सभी को ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है। सबसे पहले हमें अंदर जाकर देखना चाहिए।
अरे मीनू, इस टाइम हमें पानी चाहिए, पानी। बस ये एक सिक्के की तो बात है, मैं तो डाल रहा हूँ। अरे हाँ हाँ, अगर एक सिक्का डालने से पानी ऊपर आ जाता है तो ये कोई घाटे का सौदा नहीं है।
फिर क्या था, सभी पक्षी एक एक कर कर एक एक सिक्का उस कुएं में डालने लगते हैं। वे सारे सिक्के कुएं के अंदर कालू कौवा जमा कर रहा था। कालू कौवे के पास ऐसे काफी सारे पैसे जमा हो गए थे। वह सोच रहा था कि अब वह रोज यही करेगा।
डालो डालो पक्षियों, बहुत सारे सिक्के डालो, मेरा पेट मुंह तक भर दो, सिक्कों से मेरा पेट भर दो। अरे ना जाने मुझे इसकी आवाज़ कालू कौवे जैसी क्यों लग रही है। ये पक्षी तो नहीं सुधरेंगे, मुझे ही इस कुएं में जाकर देखना होगा, परंतु मैं इस कुएं में कैसे जाऊं?
तभी मीनू चिड़िया को वहाँ एक बोरी नजर आती है और मीनू चिड़िया के दिमाग में एक आइडिया भी आता है।
अरे हाँ, इस बोरी में छुपकर इस कुएं में चली जाती हूँ, फिर देखती हूँ कि अंदर क्या हो रहा है।
फिर क्या था, मीनू चिड़िया उस बोरी में घुस जाती है और फिर कूदते कूदते उस कुएं में ही कूद जाती है।
अरे वाह, इतना अमीर पक्षी, किसी ने तो इस कुएं में सिक्कों की बोरी ही फेंक दी। अरे वाह भाई वाह, मैं तो अमीर हो गया।
तभी मीनू चिड़िया उस बोरी में से बाहर निकल जाती है और कालू कौवे को रंगे हाथ पकड़ लेती है।
कालू कौवे बाहर चलो, अब तुम्हारी खैर नहीं है। तुम हम सबको पागल बना रहे थे। तुमने इस कुएं का मुंह बड़े से पत्थर से बंद किया हुआ है, तभी तो पानी नहीं आ रहा, और खुद ये सिक्के जमा कर रहे हो। तुम जरा बाहर चलो, आज देखो तुम्हारी खैर नहीं है।
फिर क्या था, मीनू चिड़िया कालू कौवे को पकड़कर कुएं से बाहर ले आती है। सभी पक्षियों को जब कालू कौवे की असलियत पता चली तो सबने मिलकर कालू कौवे को बहुत मारा।
अरे छोड़ दो जालिम पक्षियों, मुझे छोड़ दो, बस मैं सिक्के ही तो जमा कर रहा था, मुझे छोड़ दो।
फिर कुछ पक्षी मिलकर उस कुएं में से वे बड़ा सा पत्थर भी बाहर निकाल देते हैं, जिसके निकलते ही कुआं दोबारा पानी से भर जाता है। फिर सभी पक्षी आराम से अपने अपने मटके पानी से भर लेते हैं और फिर अपने अपने घर चले जाते हैं। दोस्तों, इस कहानी से हमें प्रेरणा मिलती है, चाहे मुश्किल कितनी भी बड़ी हो, हमें हमेशा दिमाग से सोचना चाहिए।
ये कहानी एक कालू कौवे की है, जिसे झूठ बोलने की आदत पड़ी हुई थी। वे हर समय झूठ बोलता रहता था। कालू कौवे को झूठ बोलने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता था, इसीलिए वे कालू कौवा हर समय झूठ बोलता रहता था।
मुझे मजा नहीं आ रहा है क्योंकि सुबह से अब तक मैंने एक बार भी झूठ नहीं बोला है। मुझे झूठ बोलना है। मैं किसी पक्षी के पास जाता हूँ और उससे झूठ बोलता हूँ।
फिर कालू कौवा किसी पक्षी के पास झूठ बोलने के लिए चला जाता है।
मीनू चिड़िया गजब हो गया। पहाड़ों की तरफ कबूतर बैठा मकई खा रहा था। अचानक कबूतर के ऊपर एक बड़ा सा पत्थर आकर गिर गया और कबूतर अभी बहुत ज्यादा जख्मी है। तुम जल्दी जाओ और कबूतर की मदद करो।
हाँ कालू कौवे, मैं अभी जाती हूँ और कबूतर की मदद करती हूँ।
ये कहकर वे मीनू चिड़िया पहाड़ों की तरफ चली जाती है।
मैंने झूठ बोल लिया, मैंने झूठ बोल लिया, कितना मजा आया मुझे झूठ बोलकर।
यहाँ पर तो कबूतर मुझे कहीं पर भी नहीं दिख रहा है। लगता है कोई पक्षी कबूतर को उसके घोंसले में ले गया होगा। चलो मैं कबूतर के घोंसले में जाती हूँ।
और फिर ये कहकर वे मीनू चिड़िया कबूतर के घोंसले की तरफ चली जाती है।
कबूतर, तुम ठीक तो हो ना? तुम्हें ज्यादा चोट तो नहीं आई ना? मैंने तुम्हें कितनी बार मना किया है कि पहाड़ों की तरफ मत जाया करो, लेकिन तुम मेरी बात मानते ही नहीं हो।
पर मीनू चिड़िया, मुझे क्या हुआ है? मैं तो एकदम ठीक हूँ।
कबूतर, तुम पहाड़ों की तरफ बैठकर मकई खा रहे थे और तुम्हारे ऊपर एक पत्थर आकर गिर गया। ये बात मुझे अभी कालू कौवे ने बताई है।
नहीं भाई, मेरे साथ तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मीनू चिड़िया, यकीनन कालू कौवे ने तुमसे झूठ कहा है और वे तुम्हारे साथ मस्ती कर रहा होगा।
मस्ती? वे कालू कौवा मस्ती क्यों करेगा? उसे मस्ती करने में क्या मजा आएगा?
तुम तो जानती हो ना, उस कालू कौवे के पास कोई भी कामकाज तो होता नहीं है, बस पूरा दिन इधर से उधर फिरता रहता है और पक्षियों से झूठ मूठ कहकर उन्हें पागल बनाता रहता है।
हम्म, कबूतर तुम ठीक कह रहे हो। वे कालू कौवे ने मेरे साथ मस्ती ही की होगी। चलो अब मैं चलती हूँ।
और फिर यह कहकर वे मीनू चिड़िया अपने घोंसले की तरफ चली जाती है।
हमारा जंगल कितना अच्छा है, सभी पक्षी एक साथ मिलकर रहते हैं और मीनू चिड़िया को मेरी कितनी चिंता है।
अगली सुबह हो जाती है। कालू कौवे को आज फिर से झूठ बोलने का बहुत ही ज़्यादा मन कर रहा था। वे कालू कौवा कहता है,
सुबह हो गई है, नई सुबह के साथ मुझे कोई नया झूठ बोलना पड़ेगा, वरना मेरा पूरा दिन ऐसा ही जाएगा। अगर मैं झूठ नहीं बोलूँगा तो मुझे तो बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा।
कालू कौवे को झूठ बोलने की ऐसी आदत पड़ गई थी कि जब तक कालू कौवा झूठ ना बोले उसे सुकून नहीं मिलता था। फिर वह कालू कौवा पहाड़ों की तरफ चला जाता है।
आज तो मैं ऐसा झूठ बोलूँगा कि सभी पक्षी पागल बन जाएंगे और मुझे बहुत ही मजा आएगा।
ये कहकर वे कालू कौवा जोर जोर से चीखने लगता है और पक्षियों को मदद के लिए बुलाने लगता है।
कोई मेरी मदद करो, कोई मुझे बचाओ, मुझे खूनखार चील ने पकड़ लिया है। पक्षियों मेरी मदद करो, जल्दी आओ तुम सब यहाँ पर।
कालू कौवे की चीखने की आवाज़ें जंगल में पक्षी सुन लेते हैं और मीनू चिड़िया कहती है,
ये तो कालू कौवे की आवाज लगती है। लगता है कालू कौवा किसी बड़ी मुश्किल में फंस गया है। मुझे जाकर कालू कौवे की मदद करनी चाहिए।
फिर जंगल के सभी पक्षी मिलकर पहाड़ों की तरफ कालू कौवे की मदद करने के लिए चले जाते हैं। जब सभी पक्षी कालू कौवे के पास उसकी मदद करने के लिए आते हैं तो देखते हैं वहां पर तो कोई भी चील नहीं होती।
कालू कौवे, कहाँ गई वे चील जिसने तुम्हें पकड़ा हुआ था? कहाँ है वे चील?
मैं तो झूठ बोल रहा था, मुझे किसी भी चील ने नहीं पकड़ा है। मैंने तुम सब पक्षियों को उल्लू बनाया। <laughs>
क्या कालू कौवे, तुम हमसे झूठ बोल रहे थे और हम सब पक्षियों को उल्लू बना रहे थे।
चलो पक्षियों यहाँ से, बिला वजह हम इस कालू कौवे की मदद करने के लिए आए।
फिर सभी पक्षी अपने अपने घोंसलों की तरफ चले जाते हैं।
वाह भाई वाह, कितना ज्यादा मजा आया इन सभी पक्षियों को उल्लू बनाकर। अब कल भी मैं इसी तरह इन सभी पक्षियों को उल्लू बनाऊंगा।
अगली सुबह हो जाती है। कालू कौवा आज फिर से पहाड़ों की तरफ आता है और जोर जोर से चीखने लगता है।
मेरी मदद करो, कोई पक्षी मेरी मदद करो, इस जालिम बाज ने मुझे पकड़ लिया है। पक्षियों जल्दी आओ, मेरी मदद करो।
आज फिर से कालू कौवे की चीखने की आवाज़ें सुनकर पक्षी बहुत ही ज़्यादा चिंता में आ जाते हैं और सभी पक्षी कालू कौवे की मदद करने के लिए पहाड़ों की तरफ चले जाते हैं।
कालू कौवे, कहाँ है वे बाज जिसने तुम्हें पकड़ा हुआ था? पक्षियों, मैंने तुम सभी पक्षियों को आज दोबारा से उल्लू बनाया, मुझे किसी भी बाज ने नहीं पकड़ा था।
कालू कौवे की ये बात सुनकर सभी पक्षी बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं, लेकिन वे कालू कौवे को कुछ नहीं बोलते और वे अपने अपने घोंसलों की तरफ चले जाते हैं।
ये पक्षी कितने ज्यादा बेवकूफ हैं। मैं इनको रोज बेवकूफ बनाता हूँ और ये रोज मेरी मदद करने के लिए आ जाते हैं। इन पक्षियों को तो मैं रोज इसी तरह उल्लू बनाता रहूंगा।
मीनू चिड़िया, इस कालू कौवे की झूठ बोलने की आदत तो कुछ ज्यादा ही बढ़ गई है। ये कालू कौवे को किसी दिन अपने झूठ बोलने की सजा मिलेगी। हाँ ना, ये कालू कौवा रोजाना हम सब पक्षियों को बेवकूफ बनाता है। अगर हमें इस कालू कौवे की चिंता ना होती तो हम कभी भी इसकी मदद को ना जाते, लेकिन अगर इस कालू कौवे ने अपनी झूठ बोलने की आदत ना छोड़ी तो किसी दिन इसे झूठ बोलने की सजा जरूर मिलेगी।
अगली सुबह हो जाती है। आज फिर से कालू कौवा पहाड़ों की तरफ आ जाता है।
चलो भाई, मैं जोर जोर से चीखता हूँ और सभी पक्षियों को यहाँ पर बुलाकर बेवकूफ बनाता हूँ और सभी पक्षियों का मजाक उड़ाता हूँ।
कालू कौवा इतना कहता ही है कि वहां से एक चील गुजर रही होती है। वे चील काफी ही दिनों की भूखी थी। उस चील की नज़र कालू कौवे पर पड़ती है तो वे चील कहती है,
वैसे तो मैं कौवों का मांस खाती नहीं हूँ, लेकिन मुझे बहुत जोरों से भूख लग रही है। मुझे मजबूरी में इस काले कौवे का मांस खाना ही पड़ेगा।
चील फौरन कालू कौवे के पास जाती है और कालू कौवे को झट से दबोच लेती है। कालू कौवा तो बहुत ज़्यादा डर जाता है।
पक्षियों, मेरी मदद करो, मुझे आज सच में चील ने पकड़ लिया है। ये चील मुझे मारकर खा जाएगी। तुम सब जल्दी आओ और मेरी मदद करो।
आज फिर से कालू कौवे की चीखने की आवाज़ें पक्षी सुन रहे होते हैं, लेकिन कोई भी पक्षी कालू कौवे की मदद को नहीं जाता।
इस कालू कौवे ने क्या हमें बेवकूफ समझ रखा है? ये रोजाना इस तरह चीखेगा और हम रोजाना इसकी मदद को जाएंगे, लेकिन आज कुछ भी हो जाए मैं तो इसकी मदद करने के लिए नहीं जाऊंगी।
ये कालू कौवा रोजाना इसी तरह चीखता रहता है। यकीनन आज भी ये हमें पागल बनाने के लिए ही चीख रहा होगा। आज तो मैं इसकी मदद के लिए नहीं जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए।
जंगल का कोई भी पक्षी आज कालू कौवे की मदद को नहीं जाता, क्योंकि सभी पक्षी तो यही समझ रहे थे कि कालू कौवा पक्षियों के साथ मजाक कर रहा है। वे चील उसी समय कालू कौवे को मारकर खाने लगती है और उस कालू कौवे को अपने झूठ बोलने की सज़ा मिल जाती है। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपनी ज़िंदगी में कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि इस तरह दूसरे इंसान का हम पर से विश्वास उठ जाता है और वे हमारी बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करता।